नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं। बेरोजगार युवकों ने 75 प्रतिशत रोजगार की गारंटी को लेकर निकाला जुलूस। धनबाद जिले के कतरास में ग्रामीण बेरोजगार स्थानीय युवकों ने Jharkhand मुक्ति मोर्चा एवं Jharkhand विस्थापित मोर्चा के बैनर तले 75 प्रतिशत रोजगार की गारंटी को लेकर रामकलनाली कोलियरी से जुलूस निकालकर सलानपुर कोलियरी मुख्य द्वार पर अपना हक और रोजगार को लेकर प्रदर्शन किया। प्रदर्शन में सैकड़ों युवक हाथ में बैनर झंडा लेकर नारे लगा रहे थे। आंदोलनकारी ने सलानपुर कोलियरी के परियोजना पदाधिकारी को एक मांग पत्र भी सौंपा है। बता दें कि यह जुलूस Bharat Kokil coal limited area चार के अंतर्गत सालनपुर कोलियरी के कई अंडरग्राउंड खदान को विगत पंद्रह महीनों से बीसीसीएल प्रबंधन ने बंद कर दिया है। शौच के दौरान महिलाओं का अश्लील वीडियो बना रहा था युवक, पंचायत ने थूक चटवाया। खुले में शौच करने वाली गांव की महिलाओं का अश्लील वीडियो बनाने वाला एक मुस्लिम युवक को तौफीक की न सिर्फ सार्वजनिक रूप से पिटाई की गई, बल्कि पंचायत लगाकर उसे थूक चटाकर माफी मांगने पर भी विवश किया गया। बता दें, इस पंचायत में भाजपा के पूर्व विधायक देवेंद्र कुंवर भी मौजूद थे। यह घटना जरमुंडी थाना क्षेत्र के नोनी घाट की है। जानकारी के मुताबिक शनिवार की शाम जब गांव की कुछ महिलाएं शौच करने गई थी, तब यह युवक झाड़ियों में छुपकर मोबाइल से वीडियो बना रहा था, जिसे ग्रामीणों ने धर दबोचा और जमकर पिटाई की। बाद में इस मामले में गांव के लोगों ने पंचायत बुलाई, जिसमें भाजपा के पूर्व विधायक देवेंद्र कुमार समेत बड़ी संख्या में ग्रामीण मौजूद थे। पंचायत दौरान भी युवक की पिटाई की गई और थूक चटाकर माफी मांगने को विवश किया गया। बाद में दोनों पक्षों में लिखित तौर पर सुलह होने की बात सामने आ रही है। Jharkhand में बढ़ रहे आई फ्लू के मरीज। बारिश के मौसम में बच्चे, युवाओं तथा बुजुर्ग के आंखों में संक्रमण की समस्या लगातार बढ़ती जा रही है। जिले भर में इफेक्टिव कंजक्टिवाइटिस और एलर्जी कंजक्टिवाइटिस के रोजाना नए मरीज मिल रहे हैं। सरकारी अस्पताल के आईओपीडी तथा आंखों के निजी अस्पतालों में प्रतिदिन मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। खुद से भी क्लिनिकों में लोग आई ड्रॉप और एलर्जी की दवाई ले रहे हैं। वहीं सरकारी और निजी अस्पतालों में आने वाले मरीजों पर गौर करें तो इन्फेक्टिव कंजक्टिवाइटिस से संक्रमित तकरीबन 400 लोग रोजाना अस्पताल पहुंच रहे हैं। जिले के सरकारी और निजी अस्पताल में नेत्र विभाग की ओपीडी में मरीजों की संख्या में जुलाई माह से भी बढ़ोतरी हुई है।
शहीद निर्मल महतो की पुण्यतिथि पर जमशेदपुर पहुँचे हेमंत सोरेन। Jharkhand आंदोलन के मसीहा रहे निर्मल महतो की आज पुण्यतिथि है। इस दौरान उन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जमशेदपुर में पहुँचे हुए हैं। उन्होंने निर्मल महतो के समाधि स्थल के पास आयोजित एक सभा को संबोधित भी किया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सभा में मंत्री चंपई सोरेन, बन्ना गुप्ता व जोबा मांझी भी उपस्थित रहे। जमशेदपुर पहुंचकर सबसे पहले सीएम सोरेन ने कदमा उलियान में निर्मल महतो के समाधि पर श्रद्धा सुमन अर्पित किया। इसके बाद निर्मल महतो की प्रतिमा पर हेमंत सोरेन, चंपई सोरेन और बन्ना गुप्ता ने माल्यार्पण किया है। बता दें, कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सीएम सोरेन ने कहा है कि कुछ दिनें इस राज्य की ऐसी है जो Jharkhand मुक्ति मोर्चा के इतिहास में एक पत्थर की लकीर है। बेहतर रिजल्ट देने वाले स्कूलों और स्टूडेंट को मिलेंगे कैश प्राइस। देवघर जिला के मधुपुर नगर परिषद कार्यालय सभागार में सोमवार को प्रदेश के अल्पसंख्यक कल्याण व पर्यटन मंत्री हफीजुल हसन ने मधुपुर विधानसभा क्षेत्र के सभी उच्च व प्लस टू विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों के साथ समीक्षा बैठक की। बैठक में केंद्र सरकार की नई शिक्षा नीति को लेकर विद्यालय संचालन और बच्चों की शिक्षा पर जोर देने का निर्देश मंत्री ने दिया। साथ ही इकतीस उच्च विद्यालय व प्लस टू के प्रधानाध्यापकों से विद्यालय की समस्याओं की जानकारी भी ली है। समीक्षा के दौरान विद्यालय में विषयवार शिक्षकों की कमी, उपस्कर की कमी, आधारभूत संरचना की कमी, भवन की कमी, शौचालय की कमी की समस्या का फीडबैक लिया। इस दौरान कुछ स्कूलों के शिक्षकों ने बताया है कि भवन निर्माण होने के बाद भी अब तक सुपुर्द नहीं किया गया है। Jharkhand में पाँच जिलों में शुरू की गई एंबुलेंस सेवा। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत राज्य में डायल 108 आपातकालीन सेवा के तहत एंबुलेंस की तैनाती के आदेश दे दिए गए हैं। पहले चरण में धनबाद, हजारीबाग, खूंटी, लोहरदगा एवं रामगढ़ के उनहत्तर बेस लोकेशन पर एंबुलेंस का ठहराव सुनिश्चित करते हुए उनके नियमित संचालन की मंजूरी दी गई। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अपर निदेशक अभियान ने इससे संबंधी पत्र जारी कर दिया है। एनएचएम परिसर में खड़ी सभी 206 नए एंबुलेंस को धीरे धीरे तय जगहों पर तैनात किया जा रहा है। वहीं दूसरे चरण में Ranchi, गिरिडीह, dumka, पलामू, पूर्वी सिंहभूम और पाकुड़ में एंबुलेंस सेवा शुरू की जाएगी। इसके लिए चालकों और पैरा इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन की भर्ती की जा रही है। झामुमो विधायक लोबिन को मिली एक्स श्रेणी की सुरक्षा। गृह विभाग ने बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम की सुरक्षा व्यवस्था को सुदृढ़ करते हुए उन्हें एक्स श्रेणी की सुरक्षा मुहैया कराई है। बोरियो विधायक ने विधानसभा के मानसून सत्र में बीते दो अगस्त को अपनी जान के खतरा का उल्लेख करते हुए सुरक्षा की मांग की थी। गृह विभाग ने इसे गंभीरता से लेते हुए उन्हें एक्स श्रेणी की सुरक्षा से आच्छादित किया है। पुलिस सूत्रों ने बताया है कि विधायक लोबिन हेम्ब्रम के साथ अब तीन बॉडीगार्ड तैनात रहेगा। वहीं विधायक को साहेबगंज जिले से दो और गोड्डा जिले से एक बॉडीगार्ड दिया गया है। सूत्रों ने बताया कि गृह विभाग व विशेष शाखा ने गोड्डा जिले के एसपी को पत्र लिखकर विधायक पर आसन खतरों की समीक्षा के बाद अपने स्तर पर आवास गार्ड उपलब्ध कराने की कार्रवाई करने का आदेश दिया है।
Jharkhand में सरकारी रेट पर गौ तस्करी। Jharkhand में गौ तस्करी को पुलिस प्रशासन का संरक्षण मिलने के आरोप लगते रहे हैं। अब इसके कबूलनामे का वीडियो भी सामने आया है। वीडियो संताल परगना का है, जहां गौ तस्कर मवेशी को पैदल ही हाँक कर ले जा रहे हैं। इसमें एक गौ तस्कर बता रहा है कि उनसे प्रति मवेशी थाने में कितने रुपए वसूल किए जाते हैं। बता दें, यह वीडियो राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से शेयर किया है। वीडियो में एक व्यक्ति मवेशी को हाँक कर ले जा रहा है और दो युवक उससे बातचीत करते सुनाई दे रहे हैं। इसमें तस्कर बता रहा है कि वह चार थाने में पैसा देता है। बाबूलाल मरांडी द्वारा शेयर किए गए इस वीडियो में तस्कर से युवक पूछते हैं कि इन जानवरों को आप ऐसे खुलेआम ले जा रहे हैं, पुलिस नहीं पकड़ती। Jharkhand के डुमरी में जल्द हो सकती है उपचुनाव की घोषणा। पूर्व शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के निधन से खाली हुई डुमरी विधानसभा सीट पर उपचुनाव की घोषणा कभी भी हो सकती है। सियासी जानकारों का मानना है कि केंद्रीय निर्वाचन आयोग 14 अगस्त से पहले ही डुमरी में उपचुनाव का ऐलान कर सकता है। चूँकि 6 अप्रैल को ही जगरनाथ महतो का निधन हो गया था। संवैधानिक प्रावधानों का मुताबिक किसी भी खाली विधानसभा या लोकसभा सीट पर छः महीने के भीतर उपचुनाव कराना होता है। ऐसे में पाँच अक्टूबर तक डुमरी में भी चुनाव संपन्न कराना है। ऐसे में प्रबल संभावना है कि इसकी घोषणा भी जल्द हो। 2009 के बाद से लगातार तीन टर्म तक विधायक रहे जगरनाथ महतो की खासियत की वजह से प्रथम दृष्टया यहाँ सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा का पलड़ा भारी लगता है, लेकिन राजनीतिक में अनिश्चितताएं भी होती है। विश्व आदिवासी दिवस को लेकर सज धज कर तैयार है Ranchi का बिरसा मुंडा स्मृति पार्क। विश्व आदिवासी दिवस को लेकर Ranchi का बिरसा मुंडा स्मृति पार्क सज धज कर पूरी तरह से तैयार है। यहाँ 9 और 10 अगस्त को भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। दो दिनों तक चलने वाले इस महोत्सव में देश दुनिया की समृद्ध आदिवासी संस्कृति, सभ्यता और खान पान की एक विशेष झलक देखने को मिलेगी। साथ ही आदिवासी कला संस्कृति विरासत का अद्भुत समागम भी होगा। बता दें कि आदिवासी आबादी के अधिकारों को बढ़ावा देने और उनकी सुरक्षा के लिए हर साल 9 अगस्त को विश्व के आदिवासी लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। वहीं यह घटना उन उपलब्धियों और योगदानों को भी स्वीकार करती है जो आदिवासी लोग पर्यावरण संरक्षण जैसे विश्व के मुद्दों को बेहतर बनाने के लिए करते हैं। सहायक आचार्य के लिए आवेदन शुरू। Jharkhand प्रारंभिक विद्यालय प्रशिक्षित सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के लिए 8 अगस्त से ऑनलाइन आवेदन जमा होना शुरू हो गया है। जेएसएससी की ओर से आहूत उक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए 7 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है। राज्य के प्रारंभिक विद्यालय में इंटरमीडिएट व स्नातक प्रशिक्षित सहायक आचार्य के छब्बीस हज़ार एक पदों पर नियुक्ति की जाएगी। 9 सितंबर की मध्यरात्रि तक परीक्षा शुल्क का भुगतान किया जा सकेगा। वहीं फोटो व हस्ताक्षर अपलोड कर आवेदन पत्र का प्रिंट आउट लेने के लिए 11 सितंबर की मध्यरात्रि तक लिंक उपलब्ध रहेगा।
Jharkhand में पंचायती राज व्यवस्था की स्थिति खराब। Jharkhand में 10 साल से पंचायती राज व्यवस्था चल रही है। सरकार ने मॉडल पंचायत का संकल्प जारी कर रखा है, पर अब भी कई पंचायतें आधारभूत संरचना की कमी से जूझ रहे हैं। कहीं बिजली और कंप्यूटर का अभाव है तो कहीं पंचायत भवन ही नहीं। बता दें, राज्य के 24 में से 23 जिलों में पंचायत भवन में कर्मचारियों के बैठने के लिए रोस्टर तक लागू नहीं है। हालांकि सरकार ने कर्मचारियों के लिए रोस्टर बना रखा है। आंकड़ों के अनुसार राज्य में कुल तैंतालीस सौ पैंतालीस पंचायतें हैं। इनमें से एक सौ इकहत्तर में पंचायत भवन नहीं हैं। सिर्फ तीन जिलों हजारीबाग, जामताड़ा और गोड्डा की सभी पंचायतों में पंचायत भवन हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.